अपने मोबाइल से कोई भी poster या बैनर बना करके किसी को भी बधाई कैसे दे सकते हैं। आज हम Ganesh Chaturthi का poster बना करके दिखाएंगे और आपको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे Ganesh Chaturthi का एक बेहतरीन poster आप कैसे बना सकते हैं बिल्कुल सिंपल तरीके से। सिर्फ आपको अपनी फ़ोटो ऐड करनी है और आपका poster बनकर रेडी हो जाएगा। तो चलते हैं poster बनाते हैं। तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन पर ज़रूर क्लिक कर देना। हम अपना ऐप ऑन करेंगे। ऐप कौन सा है आगे ही वीडियो में आपको बता देंगे, तो आप लोग डाउनलोड कर लेना, ठीक है। तो आप जैसे ही ऐप को ऑन करेंगे न्यू टेक्स्ट का ऑप्शन दिखाई देगा, तो डिलीट के ऑप्शन पर जाकर इसको डिलीट कर देंगे। उसके बाद में आपको थ्री डॉट्स पर क्लिक कर देना है। थ्री डॉट्स पर क्लिक कर देंगे ऊपर। इतना करने के बाद में यूज इमेज फ्रॉम गैलरी पर हम क्लिक करेंगे और poster का बैकग्राउंड ले लेंगे। गैलरी पर जाकर हम poster का बैकग्राउंड ले लेंगे। हमारे पास poster के बहुत सारे बैकग्राउंड हैं। जिस टाइप से हम poster का बैकग्राउंड लेंगे उतना ही बेहतरीन हमारा poster बनकर रेडी होगा, बैनर बनकर रेडी हो जाएगा। तो हम सिंपली कोई भी poster लेते हैं सिर्फ आपको दिखाने के लिए, ठीक है। मैं डिस्क्रिप्शन पर poster के लिंक दे दूंगा, जो जिस टाइप का आप poster डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप आसानी से डाउनलोड कर लीजिएगा। तो मैं ये वाला poster का बैकग्राउंड लेता हूँ। उसके बाद में राइट के ऑप्शन पर क्लिक कर दूंगा। क्लिक करने के बाद में हमें अपनी फ़ोटो ऐड करनी है, तो उसके लिए प्लस के आइकन पर जाएंगे और गैलरी पर पहुंचेंगे। फ्रॉम गैलरी के ऑप्शन पर क्लिक करके हम अपनी कोई भी फ़ोटो ले लेंगे। जैसे कि मैंने ये फ़ोटो ली है और इसको क्रॉप कर लिया है। इतना करने के बाद में राइट के ऑप्शन पर हम क्लिक कर देंगे। आपको याद रखना है आपकी जो फ़ोटो हो वो PNG होनी चाहिए। PNG कैसे बनाते हैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे दिया है, तो आप आसानी से देख सकते हैं और वीडियो देख करके आप भी PNG बना सकते हैं। तो इसको हम सेलेक्ट कर देंगे, फ़ोटो को जूम भी कर सकते हैं, जिस टाइप से आप चाहेंगे वैसे कर सकते हैं। हमारा इस टाइप से फ़ोटो ऐड हो गया है, ठीक है। अब आपको करना क्या है दोस्तों, वीडियो पूरा होने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लें, ठीक है। इतना हमारा होने के बाद में, और जो मैंने ऐप का लिंक है वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पर दे रखा है जिससे मैंने poster बनाया है, तो आप लोग वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। और उसके बाद में आपको इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है।
क्लिक करने के बाद में सेव एज इमेज का ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पर क्लिक कर देना है। उसके बाद में सेव टू गैलरी का ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपका जो poster है आपके मोबाइल की गैलरी पर सेव हो जाएगा। इस टाइप से आप बेहतरीन poster बना सकते हैं। कोई भी प्रॉब्लम हो, सब कुछ आपके वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पर मैंने दे रखा है, वहाँ से बैकग्राउंड डाउनलोड कर सकते हैं, ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, PNG भी बना सकते हैं वीडियो देख करके। मैंने सभी लिंक्स वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पर दे रखे हैं। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।